दवाई से ocd, डिप्रेशन व अन्य मानसिक समस्याएं ठीक क्यों नहीं होती है, आज आप इस रहस्य को जान लेंगे। इसके लिए अंत तक वीडियो को जरूर देखते रहिएगा। मानो तो मौज है, वरना समस्या तो हर रोज है। मैं Rajender Jodhpuria आज की इस वीडियो में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दवाइयों का रोल मानसिक समस्याओं को ठीक करने में रहता है। मैं दवाइयों के योगदान को इनकार नहीं कर रहा हूं, लेकिन दवाइयों से ज्यादा रोल थेरेपी और काउंसलिंग का रहता है। आखिर दवाइयों से ocd ठीक क्यों नहीं होती है या अन्य बीमारियां, खास करके मानसिक समस्याएं, खासकर न्यूरोसिस ग्रुप की समस्याएं दवाइयों से ठीक क्यों नहीं हो पाती हैं? इसके पीछे कारण को आप उदाहरण से समझें। जैसे आप एक स्प्रिंग को दबा देते हैं, जितनी देर आप स्प्रिंग को दबा कर रखेंगे तब तक वो दबा रहेगा, और जैसे ही स्प्रिंग के ऊपर से दबाव आप हटा देंगे, स्प्रिंग अपनी सामान्य अवस्था में दोबारा लौट आएगा। ऐसा ही मानसिक समस्याओं में होता है। जब तक आप दवाई ले रहे हैं तब तक आपके डोपामिन का स्तर और आपके सेरोटोनिन का स्तर बढ़ा रहेगा, आपके लक्षण दबे रहेंगे। दवाइयां लक्षणों को दूर नहीं करती है, दवाइयां लक्षणों को दबा देती है। दवाइयों का असर हमेशा लक्षणों पर होता है। दवाइयां लक्षणों को हटाती है और दबा देती है, लेकिन कारणों के ऊपर दवाइयों का कोई भी योगदान रहता नहीं है। दवाइयां बीमारी के कारण को नहीं हटाती है, तो कारण हटाने के लिए हमें काउंसलिंग और थेरेपी की आवश्यकता पड़ती है। एक समझदार, एक बुद्धिमान इंसान वो है जो लक्षणों के साथ-साथ कारणों पर भी काम करता है। लक्षणों के लिए वो दवाइयों का सेवन करता है और कारणों के लिए थेरेपी और काउंसलिंग लेता है। तो ऐसा इंसान बहुत जल्दी बहुत बढ़िया रिजल्ट भी ले लेता है। लेकिन आप समझदार हैं और आपको लगता है कि मैंने दवाइयों के बिना भी मानसिक समस्या को ठीक कर लेना है, इसके लिए मैं कारणों को हटाऊंगा, जो जड़ है उसे हटाऊंगा, तो वो बिना दवाई भी थेरेपी और काउंसलिंग से ocd से मुक्त हो सकता है। क्योंकि जब जब आप बिना काउंसलिंग के, बिना थेरेपी के दवाइयों का इस्तेमाल करेंगे, तो जैसे ही दवाइयां आप छोड़ेंगे तब तब वो लक्षण फिर से उभर आएंगे, आप नॉर्मल अवस्था में फिर से आ जाएंगे। अर्थात दवाइयां आपको निरंतर लेते रहना होगा। अगर आप थेरेपी काउंसलिंग साथ ले रहे हैं तो आपकी दवाइयां कुछ ही समय में छूट जाएंगी, क्योंकि आप मन का पूरा मनोविज्ञान और मन की फंक्शनिंग के बारे में समझ जाएंगे कि मन कैसे विचारों को अहमियत देता है, कैसे विचारों को सच्चा मानता है, कैसे विचारों को अवॉइड करना है, कैसे भाव उत्पन्न होते हैं, कैसे इमोशन बनते हैं, कौन से इमोशन सही हैं और कौन से गलत हैं, इमोशन को कैसे बैलेंस में करना है, इमोशनल इंटेलिजेंट कैसे बनना है, व्यवहार को कैसे नियंत्रित करना है, ज्ञान की अवस्था में कैसे पहुंचना है, ये कार्य थेरेपी द्वारा होता है। तो जैसे ही आप थेरेपी लेते हैं तो आप समस्या के कारणों को ही हटा देते हैं और लक्षण अपने आप हट जाते हैं। अगर आप लक्षणों को हटाते हैं तो कारण नहीं हट सकते, और अगर आप कारणों को हटा देते हैं तो लक्षण अपने आप ही हट जाते हैं, क्योंकि कारण और लक्षण एक साथ होते हैं। क्योंकि कोई कारण है तो उसका प्रभाव या उसका लक्षण दिखेगा ही दिखेगा। तो समझदार इंसान हमेशा कारणों पर फोकस करता है। तो आप भी समझदार बने, थेरेपी और काउंसलिंग लें। इसके लिए CBT therapy, hypnotherapy, mindfulness therapy और श्रीमद् भागवत गीता थेरेपी बहुत ही कारगर है। इसके लिए आप मुझसे बात भी कर सकते हैं। मानो तो मौज है, वरना समस्या तो हर रोज है।